Hi friends, I am Garima. आज हम Lamington Cake बनाएंगे जो कि Australian dessert है और छोटे-छोटे स्पॉन्ज केक के पीसेस को स्क्वायर शेप में कट करके, chocolate में डिप करके और कोकोनट में रोल करके इसे बनाया जाता है। लेकिन आज हम इसे एक डिफरेंट स्टाइल में बनाएंगे। So let get started.
Lamington Cake बनाने के लिए एक बाउल में वन एंड हाफ कप दही ले लेंगे। यहाँ पर आप दही को टेस्ट करके चेक कर लीजिएगा, दही खट्टा नहीं होना चाहिए। अब इसमें हाफ कप बटर ऐड कर देंगे। आप चाहे तो विदाउट फ्रेगनेंस वाला ऑयल भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, पर मेरा पर्सनल सजेशन है कि आप केक के अच्छे टेस्ट के लिए बटर का ही यहाँ पर यूज़ करें। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि बटर और दही आपस में अच्छे से कंबाइंड हो जाए। अब half tea spoon vanilla essence डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास वैनिला एसेंस नहीं है तो आप इसकी जगह chocolate एसेंस का भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अब बाउल के ऊपर एक चलनी रखकर उसमें one and half cup wheat flour, गेहूं का आटा, one cup powder sugar, one fourth cup cocoa powder, half tablespoon baking powder, half teaspoon baking soda डालकर इसको अच्छे से छान लेंगे ताकि केक के बैटर में कोई लम्स ना रहे। अब इसे अच्छे से हैंड विस्कर से मिक्स कर लेंगे और यदि आपको मिक्सचर थोड़ा थिक लग रहा है तो उसमें ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा दूध डाल दें। मिक्सचर की कंसिस्टेंसी इस तरीके से रहनी चाहिए, ना ही ज़्यादा गाढ़ा ना ही ज़्यादा पतला। इसे अच्छे से हैंड विस्कर से घुमाते जाना है। जितना अच्छे से हम इसे फेंटेंगे उतना ही केक में अच्छा स्पंज आएगा। अब एक स्क्वायर टिन लेके उसे बटर से चारों तरफ से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और उसमें बटर पेपर लगा के उसको भी अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ताकि केक निकालते टाइम कोई दिक्कत ना आए। अब एक कढ़ाई में नमक डालकर उसे करीब दस मिनट के लिए प्री हीट पर रख देते हैं। कढ़ाई में मैंने रेगुलर काम में आने वाला नमक डाला है। अब बैटर को केक टिन में डालकर उसको अच्छे से टैप कर लेंगे ताकि उसमें कोई एयर बबल्स ना रहे। अब जो कढ़ाई हमने प्री हीट पर रखी थी वो भी गर्म हो गई है। अब कढ़ाई में केक टिन को रखकर करीब तीस मिनट के लिए ढककर रख देंगे। गैस की फ्लेम हमें लो मीडियम पे ही सेट रखनी है। और यदि आप ओटीजी कन्वेक्शन में बना रहे हैं तो स्क्रीन पे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करें। थर्टी मिनट्स हमारे कंप्लीट हो गए हैं। करीब फाइव मिनट्स के लिए केक टिन को हम कढ़ाई में ही छोड़ देंगे ताकि इसे अच्छे से स्टीम मिल जाए। स्पॉन्ज ठंडा हो गया है, उसे हमने कढ़ाई से बाहर निकाल लिया है। अब केक टिन को किसी सरफेस पर उल्टा कर देंगे। अच्छे तरीके से टिन की ग्रीसिंग करने से ये टिन पे नहीं चिपका है और बटर पेपर भी इजीली रिमूव हो गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पॉन्ज बिल्कुल सॉफ्ट बना है। यहाँ पे हम Lamington Cake बना रहे हैं जो स्क्वायर पीसेज में होता है। उसके लिए इस केक को सिमिलर नाइन पीसेज में कट कर लेंगे। आप चाहे तो बराबर के पीसेस करने के लिए स्केल का भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं ताकि सिमिलर पीसेस कटें और सर्व करने में भी अच्छा लगे। अब केक के स्पॉन्ज में थोड़ी स्वीटनेस देने के लिए हम स्पॉन्ज में छोटे-छोटे होल्स कर देंगे ताकि ऑरेंज जूस को ये अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले।
यहाँ पे इसके टेस्ट को थोड़ा सा डिफरेंट करने के लिए शुगर सिरप की जगह ऑरेंज जूस का यूज़ कर रही हूँ। chocolate और ऑरेंज जूस का कॉम्बिनेशन डिलीशियस होता है। आप चाहे तो ऑरेंज जूस की जगह लीची जूस का भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। स्पॉन्ज ने अच्छे से ऑरेंज जूस को एब्जॉर्ब कर लिया है, इससे इसका टेस्ट और भी शानदार हो जाएगा। अब स्पॉन्ज पे chocolate की लेयर करने के लिए chocolate गनाश बना लेते हैं। उसके लिए एक बाउल में करीब 200 ग्राम डार्क कंपाउंड chocolate, एक कप कोल्ड व्हिपिंग क्रीम और टू टेबल स्पून बटर डालकर इसको अच्छे से स्टीम में मेल्ट कर लेंगे। chocolate हमारी मेल्ट हो गई है। अब इसे पाँच मिनट के लिए सेट होने के लिए साइड में रख देंगे। अब स्पॉन्ज पे chocolate गनाश को स्प्रेड कर देंगे। मैं यहाँ पर टॉप पार्ट में ही chocolate स्प्रेड कर रही हूँ। आप चाहें तो पूरे स्क्वायर पीस को भी chocolate में चारों तरफ से अच्छे से डिप कर सकते हैं। वैसे Lamington cake full chocolate coated भी होता है और टॉप कोटेड भी होता है। आप जैसा चाहें वैसा बना सकते हैं। यहाँ पे सारे पीसेस पर chocolate की कोटिंग हो गई है। अब एक प्लेट में मैंने 200 ग्राम desiccated coconut नारियल का बुरादा लिया है। अब एक एक पीसेस को chocolate कोटेड साइड से desiccated coconut में डालकर उल्टा कर देंगे ताकि इस पर desiccated coconut की लेयर आ जाए। यदि आपने फुल chocolate कोटिंग करी है तो आप desiccated coconut में केक को पूरा रोल कर दें। अब इस तरीके से बाकी के पीसेस को भी desiccated coconut में डालकर अच्छे से कोटिंग कर देंगे।
तो यहाँ पे soft spongy Lamington cake ready है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। जब भी आपका मन चाहे फटाफट से आप Lamington Cake बना के डेजर्ट के रूप में सर्व कर सकते हैं। और यकीन मानिए, जो ऑरेंज जूस इसमें हमने डाला है, इससे उसका टेस्ट और भी डिलीशियस हो गया है। Follow me on Instagram, link is in description. Subscribe my channel. Thank you so much. जय जिनेन्द्र।